नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करने वाले हैं निफ्टी एंड बैंक निफ्टी दोनों के बारे में, दोनों के चार्ट को अंडरस्टैंड करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे यहाँ पे कि कल से जो नई सीरीज़ स्टार्ट होगी बेसिकली उसमें कैसा मार्केट मूव कर सकता है, क्या मार्केट में अभी भी सेलिंग बाकी है या फिर यहाँ से मार्केट रिकवर करने की कोशिश करेगा। ठीक है, तो यहाँ पे हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले हम बात करते हैं मार्केट एट 11 के वीडियो की। मार्केट एट 11 के वीडियो में मैंने आपको क्लियरली बताया था कि आज के ट्रेडिंग सेशन को मैं अवॉइड कर रहा हूँ। मैंने सिर्फ एक ही ट्रेड, ट्रेड डाली थी जो कि मेरी ऑप्शन सेलिंग की थी। सत्रह छः सौ का मैंने शॉर्ट स्ट्रेडल बेचा था क्योंकि मुझे एक्सपेक्टेशन ये था कि मार्केट साइडवेज जाएगा। तो टोटल प्रीमियम जो कलेक्शन था वो मेरा 180 पॉइंट का था और क्लोजिंग जो आई है वो अराउंड आपकी देख सकते हो सत्रह हज़ार छः सौ की कॉल दस रुपये पे क्लोज हुई है। तो करीब 170 पॉइंट मेरे को यहाँ पे कमाने को मिल गए हैं निफ्टी के अंदर। बस वही मेरी एक ऑप्शन सेलिंग की ट्रेड थी क्योंकि मेरे पास सेफ्टी ऑफ मार्जिन अच्छा खासा था, 180 पॉइंट काफ़ी ज़्यादा होते हैं। नीचे इसको सपोर्ट मिल रहा था तो जाहिर सी बात है मैंने ऑप्शन में 180 पॉइंट में दोनों साइड पे 50-50 पॉइंट का एक्स्ट्रा स्टॉप लॉस लेके चला था। वो स्टॉप लॉस ट्रिगर नहीं हुआ तो मेरे को एक बेनिफिट यहाँ पे ऑप्शन सेलिंग में ये मिल गया कि मेरे को 170 पॉइंट कमाने को मिल गए। ठीक है, सेम चीज़ मैंने आपको ये एक्सप्लेन करी थी कि मार्केट थोड़ा सा क्या करेगा, ये जिगजैग टाइप की एक्सपायरी करा देगा। यहाँ पे आपको कोई ज़्यादा बड़ी अपॉर्चुनिटी नहीं मिल सकती। कल एक अपॉर्चुनिटी थी तो मैंने आपको क्लियरली बताया था कि आप कॉन्ट्रा ट्रेड बजट में जिस साइड मूवमेंट आता है उसके कॉन्ट्रा ट्रेड आप ले सकते हो, एक अच्छा प्रॉफिट आपको मिल जाएगा। नीचे मैंने सपोर्ट के तौर पे भी आपको बताया था कि सत्रह चार सौ पे अगर गलती से आ जाता है डेफिनेटली आप वहाँ पे भी बाय करके काम कर सकते हो, वहाँ पे भी एक अच्छा मोमेंटम मिला। फिर भी मैंने कल के ट्रेडिंग सेशन में, कल का जो वीडियो था उसमें मैंने आपको क्लियरली बताया था कि ये आपके पास एक सपोर्ट एरिया है, इसके आसपास आता है, डेफिनेटली आपको बाय ही करना चाहिए। मॉर्निंग में ये गया अराउंड सत्रह हज़ार चार सौ पचास के आसपास, बहुत सारे लोगों ने बाय करके काम किया था तो उन लोगों को मैंने अराउंड सत्रह हज़ार छः सौ बीस पे प्रॉफिट बुक करने की सलाह दे दी थी। ठीक है, उसके बाद ये फिर साइडवेज चला गया, आपको दिख रहा है एक बार सत्रह हज़ार पाँच सौ तक भी आया था और फिर सत्रह हज़ार छः सौ पे जाके एक्सपायरी यहाँ पे दिखा दी। यही मेन रीज़न था जिसकी वजह से मैंने आज का ट्रेडिंग सेशन अवॉइड किया था, क्योंकि मुझे एक्सपेक्टेशंस यहाँ पे बिल्कुल नहीं थी कि मार्केट ट्रेंडिंग हो सकता है, इसीलिए मैंने ऑप्शन सेल किया। यहाँ पे सत्रह छः सौ का एक शॉर्ट स्ट्रेडल बना दिया था अकॉर्डिंग टू द प्रीमियम, क्योंकि पुट मैंने जो थी वो सुबह ही सेल कर दी थी और कॉल मैंने जब ये ऊपर की तरफ गया था तब मैंने सेल कर दी थी अराउंड एट्टी रुपीज़ के आसपास। तो यहाँ पे प्रीमियम डिके पूरा पूरा मिल चुका है ऑप्शन सेलर के फेवर में। और ऑप्शन बायर को यहाँ पे अगर किसी को प्रॉफिट मिला है बहुत अच्छी बात है यहाँ पे, और जिन लोगों को लॉस हुआ है वो थोड़ा सा यहाँ पे अपने आप अपने माइंडसेट से ये पूछिए क्या यहाँ पे कोई एक अपॉर्चुनिटी थी प्रॉफिट कमाने की, अगर वो प्रॉफिट में थे उसके बाद लॉस किया है तो उसका मेन रीज़न ओवर ट्रेडिंग का हो सकता है। अगर आप ओवर ट्रेडिंग करते हो तो चांसेस वेरी हाई कि आपको लॉस होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अगर आपने एक ट्रेड डाली, आपको प्रॉफिट मिला, आप उस प्रॉफिट को घर लेके जाइए, बहुत अच्छी बात है। क्योंकि एक दिन में आप मल्टीपल अपॉर्चुनिटी ढूंढोगे तो फिर आपका क्या है कि थोड़ा सा रॉन्ग डिसीजन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। आपको अपने आप से ये क्वेश्चन पूछना चाहिए कि मैं मार्केट में पैसे कमाने आया हूँ या फिर सिर्फ टाइम पास करने आया हूँ। अगर आप पैसे कमाने आए हो तो आप क्या अपॉर्चुनिटी को ढूंढोगे, ठीक है ना। और अगर आप टाइम पास करने आए हो तो हर मोमेंट आपको एक अपॉर्चुनिटी लगेगा, ठीक है ना। यहाँ से मार्केट ये इतना नीचे आया, आपको लगेगा यहाँ से गिर जाएगा, मैं पुट ले लेता हूँ, मार्केट वहाँ से बाउंस हो जाएगा। फिर मार्केट थोड़ा सा और नीचे आएगा, आपको लगेगा अरे नीचे ही जा रहा है, मैं दोबारा से पुट ले लेता हूँ, वहाँ से मार्केट सडनली ऊपर चला जाएगा, आपको लॉस हो जाएगा। फिर सडनली आप देखोगे अब तो ये ऊपर जा रहा है, मैं कॉल ले लेता हूँ, वहाँ से ये नीचे आ जाएगा। तो कहीं ना कहीं आप एक मार्केट के ट्रैप में फंसे रहोगे, call put call put buy sell buy sell करते रहोगे, आपको अल्टीमेटली ब्रोकरेज का लॉस होगा और प्लस आपकी कैपिटल का भी यहाँ पे कह सक-, कह सकते हैं कि आपकी कैपिटल भी धीरे-धीरे ख़त्म हो जाएगी। तो ये सेंटीमेंट आपको समझना बहुत ज़रूरी है कि मुझे कब ट्रेड करना चाहिए, कब नहीं ट्रेड करना चाहिए। मैं नॉर्मली जनरली आपको हमेशा बोलता हूँ कि मैं as a option buyer lottery की तरह ही प्ले करता हूँ, तो मैं हमेशा बड़े मूवमेंट ट्रैक करने की कोशिश करता हूँ और उन बड़े मूवमेंट का जो प्रिडिक्शन होता है वो थोड़ा सा मेरा सही चला जाता है कि कब बड़ा मूवमेंट आ सकता है। इसीलिए मैं उन दिनों में ज़्यादा अलर्ट होकर ट्रेड करता हूँ ताकि मेरे को एक बड़ा मूवमेंट मिस ना हो जाए बस। तो वो चीज़ अपॉर्चुनिटी मैं ढूंढता हूँ क्योंकि मैं दस पंद्रह रुपये के ऑप्शन खरीदने वाला बंदा हूँ। अगर मेरे को लॉस होगा तो बहुत कम होता है, लेकिन अगर मेरे फेवर में मार्केट चला गया तो प्रॉफिट बहुत ज़बरदस्त होता है। ये चीज़ मेरे को क्लियरली पता है और वो कैलकुलेटेड रिस्क लेना मेरे को आता है, ठीक है। अब कल क्या हो सकता है इस चीज़ को हम अंडरस्टैंड करते हैं। तो कल के लिए देखो ऑप्शन चेन में कोई हमारे पास डाटा नहीं है, तो जाहिर सी बात है अभी भी स्टिल कह सकते हैं कि हम ये, अ, जो प्रीमियम है थोड़े से हाई हैं, बट ड्रॉप तो काफ़ी ज़्यादा हो गए हैं, बट स्टिल आप देख सकते हो सत्रह छः सौ का जो शॉर्ट स्ट्रेडल की वैल्यू है वो अभी भी आपको दिख रही है ऑलमोस्ट दो सौ पच्चीस रुपये के आसपास की है। इसका मतलब क्या है, अराउंड नॉर्मल कंडीशन में ये दो सौ रुपये के आसपास रहती है, बट अभी भी पच्चीस पॉइंट एक्स्ट्रा है, हो सकता है ये सुबह जब खुले तब इसके आसपास ही ये खुले। तो कहीं ना कहीं जो वॉलेटिलिटी थी वो थोड़ी सी कूल डाउन हुई है यहाँ पे, और जो आईवीज बढ़ी थी बजट के इवेंट की वजह से वो भी यहाँ पे पूरी तरीके से क्रैश हो गई है। तो अब फेयर प्रीमियम चल रहा है मार्केट में, ऐसा कुछ नहीं है कि अभी भी मार्केट बहुत ज़्यादा प्रीमियम हाई है, ठीक है। आउट ऑफ द मनी में अठारह हज़ार की कॉल देख सकते हो, तैंतीस रुपये की चल रही है, ठीक है। कल जब मार्केट खुलेगा तो हो सकता है ये अराउंड तीस रुपये या अट्ठाईस रुपये के आसपास ओपन हो सकती है, ठीक है। तो प्रीमियम थोड़े से सेटल्ड हुए हैं। अब हमें यहाँ पे क्या ढूंढना है, अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है कि अब हमें मार्केट किस साइड अपॉर्चुनिटी देगा। तो उसको समझने के लिए हम चलते हैं चार्ट पे और चार्ट को अंडरस्टैंड करते हैं। देखो यहाँ पे अब आपको क्लियरली समझना है कि सबसे पहले मैं ये चीज़ें हटा देता हूँ।
ठीक है, और ये अपना 200 डे मूविंग एवरेज भी हटा देता हूँ। डे चार्ट पे आप देखोगे यहाँ पे क्या हुआ है कि आपको एक शार्प सेलिंग देखने को मिली, यहाँ से ये एक शार्प सेलिंग देखने को मिली, फिर ये बाइंग थी, ठीक है, फिर आपका यहाँ पे भी आपको वॉलेटिलिटी देखने को मिली और ये बजट की पूरी कैंडल थी, इसके अंदर अब ये एक कैंडल बनी है, ठीक है, जो कि हम कह सकते हैं एक प्योरली कंसोलिडेटेड कैंडल है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, 15 मिनट का टाइम फ्रेम लगा लीजिए। अब क्या है यहाँ पे मार्केट क्लियरली दिख रहा है आपको, ये हाई इंपॉर्टेंट है 17,676 का, इसके नीचे आप चाहें तो ये हाई भी लगा के चल सकते हो 17,650 का, ठीक है। ये आपके पास नीचे इंपॉर्टेंट लेवल है 17,500 का, जो कि है साइकोलॉजिकल लेवल, ठीक है, और ये आपका नया लो है। अब आपको यहाँ पे क्या अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, अगर फ्राइडे का ट्रेडिंग सेशन भी इसी के अंदर ये गुजार देता है, ठीक है ना, अगर इसी के अंदर गुजार देता है, इस रेंज के अंदर गुजार देता है, तो आपको मंडे या फिर ट्यूसडे ट्रेंडिंग डेज मिल सकता है, आइदर अपसाइड और आइदर डाउन साइड, ठीक है। तो कल हम एक्सपेक्ट करेंगे कि मार्केट इस रेंज के अंदर घूमे, बट अगर नहीं घूमता है और ये अगर ट्रेंड बनाने की कोशिश करता है, क्योंकि कल नई सीरीज़ का, जाहिर सी बात है नई सीरीज़ की स्टार्टिंग है, तो नई सीरीज़ में नॉर्मली मार्केट क्या होता है, अगर जैसे मार्केट को ऊपर जाना है तो ये चांसेस वेरी है कि ये कल के दिन भी ट्रेंडिंग हो सकता है, ठीक है। अगर कल ये ट्रेंड बनाने की कोशिश करेगा खासकर ऊपर की साइड, तो हम यहाँ पे ट्रेड करने की कोशिश ज़रूर करेंगे, यानी वही हमारा 10-15 रुपये का ऑप्शन लेके हम कामकाज करने की कोशिश करेंगे, या फिर हम 18,000 की कॉल लेके भी काम कर सकते हैं, थोड़ी सी कम क्वांटिटी कर लेंगे, यानी हम नॉर्मली 1000 क्वांटिटी में का, काम करते हैं, कल के ट्रेडिंग सेशन में हम क्या करेंगे, 18,000 की सिर्फ 200 क्वांटिटी लेके काम करेंगे, यानी 6,000 रुपये का हम रिस्क लेंगे, 6 से 7,000 रुपये का। और अगर मार्केट ट्रेंड बनाता है, यानी वही हमारा 5 मिनट का हाई के ऊपर मार्केट सस्टेन करता है तोड़ने के बाद, तो हम डेफिनेटली उस कॉल में पार्टिसिपेट ज़रूर करेंगे। हो सकता है यहाँ से मार्केट आपको एक अच्छा मोमेंटम दिखा दे, ठीक है। अगर ट्रेंड बनाता है, वही सेम चीज़ है, ट्रेंड बनाएगा, हम ट्रेड करेंगे, आधे घंटे रखेंगे, फेवर में जाती है पोजीशन हमारी, वेल एंड गुड है, नहीं तो जो भी छोटा मोटा लॉस है हम उसको लेके बाहर निकल आएंगे। सेम चीज़ हम मंडे के ट्रेडिंग सेशन में करेंगे। अगर कल हमारा स्टॉप लॉस ट्रिगर होता है तो हम मंडे को करेंगे, और अगर मंडे को भी ट्रिगर होता है तो ट्यूसडे को भी करेंगे, यानी ट्रेंड पे हम फोकस रखेंगे, क्योंकि अब क्या है, मार्केट एक ऊपर का साइड का एक अच्छा खासा मोमेंटम दिखा सकता है, नीचे की साइड पे इसको जाना होता तो जाहिर सी बात है ये जा सकता था बजट के दिन भी और आज के दिन भी जा सकता था, क्योंकि सेलिंग कभी भी मौका नहीं देती है, जाहिर सी बात है जब मार्केट नीचे जाता है तो मौका नहीं देती है, तो कहीं ना कहीं ये हॉल्ट करने की कोशिश कर रहा है। तो कल अगर इसी रेंज के अंदर रहता है तो हम थोड़ा सा अवॉइड करेंगे, इस रेंज के बाहर निकल के कोई ट्रेंड बनाने की कोशिश करेगा तो हम यहाँ पे डेफिनेटली ट्रेड करेंगे। टारगेट हमारे पास 17,800 और 17,900 का हमें मिल सकता है, यानी देखा जाए तो 200 पॉइंट का मोमेंटम यहाँ पे आ सकता है।
किसी भी रीज़न से बड़ा गैप अप या गैप डाउन होता है तो हम थोड़ा सा प्राइस एक्शन बनने का वेट करेंगे, ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। सबसे अच्छी ट्रेड यही मिलेगी, ये फ्लैट खुले, फ्लैट खुलने के बाद ट्रेंड मिले तो हमें एक अच्छी ट्रेड यहाँ पे बनती हुई दिखाई दे सकती है। ठीक है, इतना आपको क्लियरली समझ में आ गया। बैंक निफ्टी की बात कर लेते हैं, बैंक निफ्टी को देख लेते हैं। तो बैंक निफ्टी के लिए भी सेम आपको दिख रहा है, ऑलमोस्ट ये जो कल का जो ये एक पुल बैक का जो हाई था उसी के आसपास क्लोज हुआ है चालीस हज़ार सात सौ का। तो यहाँ पे भी एक जगह है ऊपर जाने की, तो सबसे अच्छा इसके लिए है कि अगर ये पॉजिटिव ट्रेंड बनाता है तो एक स्ट्रॉन्ग मोमेंटम में जा सकता है। ये आपके पास एक टारगेट होगा जो कि आपके पास फोर्टी वन थ्री हंड्रेड का होगा, इसके ऊपर भी ये जा सकता है, ऐसा नहीं है नहीं जा सकता। तो पॉजिटिव ट्रेंड पे हम थोड़ा सा फोकस ज़्यादा करने की कोशिश करेंगे, ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। ठीक है, नीचे की साइड पे अगर ये जाएगा तो जाहिर सी बात है चालीस हज़ार के नीचे जब ट्रेड करना स्टार्ट करेगा तभी हम कुछ चीज़ प्लान करेंगे, अदरवाइज़ यहाँ पे सेलिंग के लिए फ़िलहाल मैं इंटरेस्टेड नहीं हूँ। क्यों नहीं हूँ उसके पीछे का रीज़न आपको पता है, नहीं पता है तो मैं बता देता हूँ, क्योंकि ग्लोबल मार्केट काफ़ी अच्छा कामकाज कर रहे हैं। आ, कल भी जो नैस्डैक था करीब दो परसेंट भागा है, और आज के ट्रेडिंग सेशन की भी बात करें तो नैस्डैक करीब एक परसेंट ऊपर कामकाज कर रहा है। इसका मतलब क्या है कि कल हमें एक गैप अप ओपनिंग देखने को मिल सकती है। अगर वो गैप अप ओपनिंग नहीं होती है, फ्लैट मार्केट खुलता है, तो डेफिनेटली हम बाय करके काम करेंगे, पॉजिटिव ट्रेंड के लिए हम प्ले करने की कोशिश करेंगे, सेल करने की कोशिश हम नहीं करेंगे। ठीक है, डैक्स भी देख सकते हो आप एक परसेंट के ऊपर कामकाज कर रहा है, यूरोपियन मार्केट भी अच्छा खासा कामकाज कर रहे हैं। तो ऐसी कोई यहाँ पे नेगेटिविटी नहीं है, ग्लोबल मार्केट में पॉजिटिविटी है। उसका इफेक्ट इवन ये ब्रेकआउट भी देता हुआ दिखाई दे रहा है और near to life time high की तरफ बढ़ रहे हैं। तो ग्लोबल मार्केट अब near to life time high की तरफ बढ़ेंगे धीरे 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 धीरे। तो ये चीज़ क्लियरली समझ लीजिए, हमारे मार्केट में सेलिंग आएगी वो बहुत ज़्यादा टेम्प्ररी होगी और नीचे आपको बाइंग की अपॉर्चुनिटी ही ज़्यादा ढूंढने को मिल सकती है। ये चीज़ आप क्लियरली ध्यान में रखिएगा, क्योंकि आपको जो रिकवरी देखने को मिलेगी वो बहुत फास्ट देखने को मिलेगी। जैसे आप देख सकते हो गिरने में इसने पूरा ऑलमोस्ट दो तीन घंटे लगाए, लेकिन रिकवरी तीन कैंडल में आ गई थी। सेम चीज़ यहाँ पे हुआ। ठीक है, तो सेलिंग की साइड से आप थोड़ा सा अपना व्यू चेंज करके थोड़ा सा पॉजिटिव भी आप सोच सकते हो, ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। ठीक है, तो आई होप दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेकर आता रहूँगा हर दिन आपके नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।